हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कक्षा दसवीं छत्तीसगढ़ बोर्ड असाइनमेंट का October month का गणित का सॉल्यूशन। इससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। तो आइए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या है कि मोहन ने बैंक में सौ रुपये प्रति माह की दर से पाँच वर्ष के लिए आवर्ती जमा खाता खोला। यदि ब्याज की दर छः परसेंट वार्षिक हो तो पाँच वर्ष पश्चात उसको कितनी धनराशि प्राप्त होगी। तो आइए देखते हैं इसका पूरा सॉल्यूशन हम। बच्चों आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर हमारा मूलधन हो जाएगा सौ रुपये, दर जो है छः परसेंट वार्षिक है और जो समय है वो है पाँच वर्ष। पाँच वर्ष यानी कि एक वर्ष में बारह माह है तो टोटल पाँच वर्ष में कितने माह हो जाएंगे, साठ माह हो जाएंगे। यहाँ पर आवर्ती जमा खाता है इसलिए उसमें ब्याज का जो फार्मूला है यहाँ पर आपके सामने दिखाई दे रहा होगा। बस इसी में आपको वैल्यू पुट कर देनी है। यहाँ पर P यानी कि मूलधन है और R यानी कि दर है, N यानी कि समय है। और समय जैसे कि आप देख सकते हो समय के प्लेस पर कितनी वैल्यू रखनी है, साठ रखनी है। तो आप नीचे देख सकते हो हमने यहाँ पर वैल्यू पुट कर दी है और आगे चलते हैं। और बच्चों यहाँ पर वैल्यू पुट करने के बाद कुछ काटा पीटी करके हमें इस टाइप से ये मिलता है साठ गुणित इकसठ बटे चार। यहाँ पर चार से हमने साठ को काट दिया है, पंद्रह आया, पंद्रह गुणित इकसठ कितना हो गया, नौ सौ पंद्रह आ गया है। तो इस टाइप से यहाँ पर ब्याज निकल गया है नौ सौ पंद्रह। तो हमें निकालना है यहाँ पर मिश्रण, यानी कि पाँच वर्ष बाद उसको कुल कितने रुपए मिलेंगे। तो बच्चों कुल रुपए मिलेंगे यानी कि यहाँ पर साठ माह है और यहाँ पर प्रत्येक माह उसने सौ रुपये जमा किए हैं तो टोटल जो है वो छः हज़ार रुपये हो जाएंगे और ब्याज हो जाएगा उसका नौ सौ पंद्रह रुपये, तो छः हज़ार नौ सौ पंद्रह रुपये हो जाएगा।
8400400400। जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सअप नंबर, क्योंकि अब चाहे आपका मैथ्स का सवाल हो या फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का, आपके हर डाउट, हर क्वेश्चन का मिलेगा तुरंत Video Solution, वो भी सीधा आपके व्हाट्सएप पर। बस अपने फ़ोन में Doubtnut का 8400400400 WhatsApp नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए। फिर जो भी आपका डाउट है उस सवाल की आपको बस फोटो खींचनी है, उसे crop करना है और 5 second में आपको उसका Video Solution मिल जाएगा। क्लास छः से बारह, IIT-JEE, NEET, CBSE boards और सभी State Boards के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए 8400400400 पर अपना सवाल व्हाट्सएप कीजिए और अपने सभी Doubts को out कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में।
इसका लास्ट फाइनल आंसर। अगले के वाले क्वेश्चन पर चलते हैं हम। अगले क्वेश्चन में श्री राम ने तीस हजार रुपये तीन वर्ष के लिए सावधि जमा खाते में जमा करवाया। यदि ब्याज की दर छः परसेंट वार्षिक हो तो ब्याज तथा ब्याज छः माह ही संयोजित होती है तो नियत तिथि के पश्चात मिलने वाली धनराशि कितनी होगी। तो आइए देखते हैं इस क्वेश्चन का पूरा सॉल्यूशन हम। तो बच्चों जैसे कि आप क्वेश्चन में देख सकते हो यहाँ पर क्वेश्चन हो गया है, मूलधन है, यहाँ पर हमें यहाँ पर बच्चों हमें यहाँ पर मूलधन जो है बीस हज़ार है, जबकि आपके क्वेश्चन में कितना है तीस हज़ार। तो आप यहाँ पर क्या कर लोगे, तीस हज़ार रुपये मूलधन कर लोगे। और समय है वो दो वर्ष है, और यहाँ पर जो है ब्याज की गणना अर्धवार्षिक है, इसलिए हम क्या करेंगे यहाँ पर कि बारह बटे छः का क्या कर देंगे, इसमें गुणा कर देंगे। तो इस टाइप से चौबीस बटा छः यानी कि चार बार गणना होगी, दो साल में चार बार गणना होगी। तो यहाँ पर बच्चों तीस हज़ार कर लेना। आगे चलते हैं हम, यहाँ पर वैल्यू पुट कर देना है आपको तीस हज़ार रुपये, पी यानी कि मूलधन तीस हज़ार रुपये, वन प्लस आर बटे सौ, आर बटा आर यानी कि छः परसेंट वार्षिक और बटे सौ, और यहाँ पर चार बार गणना होगी यानी कि एन के प्लेस पे क्या रखना है आपको चार। यहाँ पर यह फार्मूला हो गया है हमारा N P into one plus R बटा सौ की पावर एन हो जाएगी यहाँ पर आपकी, है ना। तो इस टाइप से आपका यहाँ तक मैनेज कर लेना है, उसके बाद काटा पेटी करके आप इसका आंसर लेकर आ जाना। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन पर चलते हैं हम कि समीकरण हल करना है कोस बटे वन माइनस साइन थीटा और cos theta upon one plus sine theta equal to four. अब इस समीकरण को हम क्या करना है, हल करना है, बीच में प्लस का निशान लगाया। तो आइए देखते हैं इसका पूरा सॉल्यूशन हम। तो बच्चों जैसे कि देख सकते हो आप यहाँ पर आपके सामने क्वेश्चन है, आपका बिल्कुल सेम क्वेश्चन है। और यहाँ पर हमें क्या करना है कि एलसीएम ले लिया हमने, एलसीएम क्या आया हमारा नीचे की तरफ one minus sine theta into one plus sine theta, और इस प्रकार तिर्यक गुणा हो जाएगा इनका एलसीएम लेने के बाद। तो इस टाइप से आपका समीकरण हो जाएगा। आगे चलते हैं इस क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन में आगे चलने पर हमें इस टाइप से बच्चों यहाँ पर देख सकते हो आप कि यहाँ पर one plus sine theta one minus sine theta, यानी कि ये क्या हो जाएगा one minus sine square theta, because A minus B A plus B क्या होता है A square minus B square, यानी one square minus sine square theta, यानी कि one minus sine square theta. और इस टाइप से इससे ये कट जाएगा तो बचेगा क्या cos theta plus cos theta, cos theta plus cos theta यानी कि टू कोस थीटा, और नीचे क्या हो जाएगा one minus sine square theta. तो आगे चलते हैं इस क्वेश्चन में हम। तो बच्चों आगे चलने पर यहाँ पर टू कोस थीटा अपान यहाँ पर one minus sine square theta का मतलब क्या होता है कोस स्क्वायर थीटा। तो यहाँ पर कोस एक कोस एक कोस कट जाएगा तो बचेगा नीचे two upon cos theta, two upon cos theta, और यहाँ पर ये जो टू है इसके नीचे फोर आ जाएगा आपका, देख सकते हो यहाँ पर फोर आ गया और यहाँ पर कोस थीटा सिंगल बच गया, तो कितना बचेगा cos theta equal to one upon two, two two जा फोर हो गया यानी कि वन अपान टू आ गया यहाँ पर। और यहाँ पर आप जानते हो बच्चों वन अपान टू किसकी वैल्यू होती है, कोस सिक्सटी की वैल्यू होती है, यानी थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी सिक्सटी डिग्री। उसके बाद बच्चों आप देख सकते हो यहाँ पर फोर्थ क्वेश्चन है टेन पंद्रह और tan thirty six, tan forty five, tan fifty four और tan seventy five degree equal to one. इसको हमें क्या करना है, सिद्ध करना है, यानी दोनों तरफ वन लाना है हमें। तो आइए देखते हैं इस क्वेश्चन का आंसर।
तो बच्चों इस क्वेश्चन को आप ऐसे कर सकते हो जैसे कि आपको सामने दिया है, यहाँ पर थर्टी सिक्स को बदला अपन ने टेन नाइन्टी माइनस फिफ्टी फोर में, और वैसे कि वैसे आप टेन फिफ्टीन को भी बदल सकते हो कोट सेवेंटी फाइव में। सॉल्यूशन आपके सामने है और यहाँ लास्ट में इस टाइप से फाइनलाइज हो जाएगा। ज़्यादा हम समझाएंगे नहीं क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा इससे। उसके बाद बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पर मान ज्ञात करना है इस क्वेश्चन में, और यहाँ क्वेश्चन नंबर सिक्स है जिसमें भी मान हमें ज्ञात करना है। तो आइए देखते हैं इन दोनों क्वेश्चन का सॉल्यूशन हम। क्वेश्चन आप देख सकते हो यहाँ पर आंसर इसका बिल्कुल one plus cot square theta क्या होता है, कोसेक स्क्वायर थीटा। अब कोसेक स्क्वायर थीटा क्या होता है, one upon sine sine theta. यहाँ पर हमने इसका ब्रैकेट ओपन कर दिया बच्चों, और यहाँ पर टेन थीटा क्या होता है, साइन अपान कोस थीटा। यहाँ पर इस टाइप से इस ब्रैकेट को सोल्व करने के बाद हमारा यहाँ साइन स्क्वायर थीटा है, साइन स्क्वायर थीटा कट जाएगा, one upon cos square theta बचेगा, यानी कि one upon cos square theta का मतलब क्या होता है, सेक स्क्वायर थीटा। वैसे कि वैसे क्वेश्चन नंबर सिक्स में भी आप देख सकते हो, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स में आप जब देखोगे तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पर कोस स्क्वायर थीटा को हमने चेंज कर लिया है नाइन्टी माइनस ट्वेंटी फाइव में, यानी कि क्या हो जाएगा सिक्सटी फाइव ही है। तो कोस नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, sine theta, sine square twenty five हो गया, इधर कोस स्क्वायर ट्वेंटी फाइव है, साइन स्क्वायर थीटा और प्लस कोस स्क्वायर थीटा क्या होता है, वन होता है। तो बस ये सॉल्यूशन हो गया। तो student thanks for watching this video.